आखिर क्या था काले बक्से का काला सक्ष जो प्येम मोदी के साथ आया था देखते हैं काले सफारी सूट पहनते हैं इस काले बक्स को लेकर सफारी सूट पहने ये लोग एक गारी के पास जाते हैं गारी में काले बक्स को रखा जाता है और फिर गारी निकल जाती है कुल 40 सेकंड का ये वीडियो है इस वीडियो को कॉंग्रेस ने जारी किया और कुछ दावे किये है वीडियो करनाटा के चितर दुर्ग का है पीम की रैली से पहले का वीडियो है चित्रदूरग में पिएम के हलिकॉप्टर से काला बॉक्स उतारा गया हलिकॉप्टर से उतार कर बॉक्स को कार में रखा गया ये जानकारी हमारे पास आई है कल, हमारी मांग है इसकी तुरंथ जान चो वीडियो और दावे जारी करने के बाद कॉंग्रेस ने सवाल उठाए बॉक्स सेक्योरिटी प्रोटोकॉल का हिस्सा क्यू नहीं था? इनोवा पीम के काफिले का हिस्सा क्यू नहीं थी? किसकी कार थी? बॉक्स में क्या था? इसकी जाँच हो ये खुलासा होना चाहिए कि उसके अंदर क्या था? वो कहां गया बक्सा? वो गाड़ी कौन सी थी? देश की जनता को अधिकार है ये जानने का प्रधान मंत्री के अपने हित में है कि प्रधान मंत्री पद की संस्था की मर्यादा को देखते हुए ये सचाही सामने आए कॉंग्रेस ने आरोप लगाया और चुनाव आयोग से जांच की मांग की कॉंग्रेस के सामने आते ही पलटवार करने के लिए बीजीपी की प्रवक्ता भी सामने आए बीजेपी ने कॉंग्रेस पर आरोपों का दोहराव जरूर किया है मगर उसने कॉंग्रेस के सवालों के जवाब नहीं दिये जबकि संदिक्द बक्से में क्या था इसे लेकर कयासों का दौर भी तेज है और सियासत भी कॉंग्रेस के सवालों के जवाब देने के बजाए बीजेपी भी सवाल ही कर रही है और असली सवाल छूट रहा है क्या ये बॉक्स पी-म के हिलिकॉप्टर से उतारा गया और अगर हां तो इस बॉक्स में क्या था और ये कहां ले जाया गया